नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल the willpower academy में। जैसा कि हम लोग कक्षा आठ का इतिहास पढ़ रहे हैं तो आज हमारा अध्याय दस रहेगा जो कि प्रश्न अभ्यास है। पिछले वीडियो में हमने अध्याय दस पढ़ लिया है, आज हम उसी अध्याय का प्रश्न अभ्यास देखेंगे। तो अगर जिसने अध्याय दस नहीं पढ़ा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से जाकर पढ़ सकते हैं। तो आज हम अध्याय दस का जो कि शीर्षक है स्वतंत्रता के बाद, इसका प्रश्न अभ्यास देख लेते हैं। तो आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है, नव स्वाधीन भारत के सामने कौन सी तीन समस्याएं थीं? तो आज़ाद भारत की बड़ी चुनौतियां कौन सी थी, देखते हैं, जो कि समस्याओं के रूप में हमारे सामने प्रकट होती हैं। पहला है, विभाजन की वजह से 80 लाख शरणार्थी पाकिस्तान से भारत आ गए थे। इन लोगों के लिए रहने तथा रोजगार का इंतजाम करना था। दूसरा, करीब 500 रियासतें राजाओं या नवाबों के शासन में चल रही थी। इन सभी को नए राष्ट्र में शामिल होने के लिए तैयार करना बहुत मुश्किल काम था। तीसरा है कि लोगों को एक ऐसी राजनीतिक व्यवस्था प्रदान करना जिसके द्वारा उनकी आशाओं और आकांक्षाओं को पूरा किया जा सके। दूसरा प्रश्न है, योजना आयोग की क्या भूमिका थी? तो देखते हैं योजना आयोग की भूमिका। पहला है आर्थिक विकास के लिए नीतियां बनाना और उनको लागू करना। दूसरा, कौन से उद्योग सरकार द्वारा और कौन से उद्योग निजी उद्योगपतियों द्वारा लगाए जाएंगे, यह निश्चित करना योजना आयोग का काम था। तीसरा है, विभिन्न क्षेत्रों और राज्यों के बीच किस तरह का संतुलन बनाया जाएगा, इसको परिभाषित करना योजना आयोग का काम था। तो योजना आयोग के बारे में हमने अध्याय दस में पढ़ा था। मुझे उम्मीद है कि आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा। तीसरा प्रश्न देखते हैं जो कि रिक्त स्थान भरने के लिए दिया गया है, जिसमें का है केंद्रीय सूची में खाली स्थान, फिर खाली स्थान और विषय रखे गए थे। तो इसका उत्तर होगा, इसमें हम लोग लिखेंगे कराधान और रक्षा विदेश मामले। नीचे यहाँ उत्तर दिया गया है, क में रहेगा कराधान, रक्षा, विदेशी मामले। तो केंद्रीय सूची में कराधान, रक्षा और विदेशी मामले विषय रखे गए थे। वहीं खा में समवर्ती सूची में कौन कौन से विषय रखे गए थे, तो हम लोग खाली स्थान में लिखेंगे वन और कृषि। समवर्ती सूची में वन और कृषि विषय रखे गए थे। गा है वह आर्थिक योजना जिसमें सरकारी और निजी दोनों क्षेत्रों को विकास में भूमिका दी गई थी, उसे मॉडल कहा जाता था। तो हम लोग उसमें भरेंगे मिश्रित। वह आर्थिक योजना जिसमें सरकारी और निजी दोनों क्षेत्रों में क्षेत्रों को विकास में भूमिका दी गई थी, उसे मिश्रित मॉडल कहा जाता था।
घ है, खाली स्थान दिया गया है, आगे लिखा गया है कि की मृत्यु से इतना ज़बरदस्त आंदोलन पैदा हुआ कि सरकार को आंध्र भाषी राज्य के गठन की मांग को मानना पड़ा। तो हम लोग लिखेंगे पोट्टी श्री रामुलु। तो पोट्टी श्री रामुलु की मृत्यु से इतना ज़बरदस्त आंदोलन पैदा हुआ कि सरकार को आंध्र भाषी राज्य के गठन की मांग को मानना पड़ा था। अगला प्रश्न है, सही या गलत बताएँ। तो जिसमें का है, आज़ादी के समय ज़्यादातर भारतीय गांव में रहते थे, तो इसका उत्तर होगा सही। खा है, संविधान सभा कांग्रेस पार्टी के सदस्यों से मिलकर बनी थी, तो इसका रहेगा गलत। घ ग है, पहले राष्ट्रीय चुनाव में केवल पुरुषों को ही वोट डालने का अधिकार दिया गया था, तो ये भी गलत होगा। घ है, दूसरी पंचवर्षीय योजना में भारी उद्योगों के विकास पर जोर दिया गया था, ये वाक्य सही है। अगला प्रश्न है पांचवा, राजनीति में हमारे पास समानता होगी और सामाजिक व आर्थिक जीवन में हम असमानता की राह पर चलेंगे, कहने के पीछे डॉक्टर अंबेडकर का क्या आशय था? तो देखते हैं अंबेडकर का क्या आशय था। पहला है, राजनीतिक लोकतंत्र के साथ साथ वह आर्थिक और सामाजिक लोकतंत्र भी जरूरी है, यानी जीवन में समानता भी जरूरी है। दूसरा, लोगों को वोट डालने का अधिकार दे देने से अमीर गरीब या ऊंची और नीची जातियों का अंतर अपने आप खत्म नहीं हो जाएगा। तीसरा, राजनीति में हम एक व्यक्ति एक वोट और एक मूल्य के सिद्धांत का पालन करेंगे। इसके विपरीत अपनी सामाजिक एवं आर्थिक संरचना के फलस्वरूप हम सामाजिक और आर्थिक जीवन में एक व्यक्ति एक मूल्य के सिद्धांत का निषेध करते रहेंगे। छठवां प्रश्न है, स्वतंत्रता के बाद देश को भाषा के आधार पर राज्यों में बांटने के प्रति हिचकिचाहट क्यों थी? तो देखते हैं हिचकिचाहट के कारण। पहला है, भारत धर्म के आधार पर बढ़ चुका था। देश विभाजन के कारण हिंदुओं और मुसलमानों के बीच हुए भीषण दंगों में दस लाख से ज़्यादा लोग मारे गए थे। ऐसे में चिंता स्वाभाविक थी। दूसरा, भाषा के आधार पर हमारा देश दूसरा बंटवारा नहीं झेल सकता, इसलिए चिंता स्वाभाविक थी। तीसरा, प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और उप प्रधानमंत्री वल्लभ भाई पटेल दोनों ही देश के भाषा के आधार पर दूसरे विभाजन के डर से भाषा के आधार पर राज्यों के गठन की नीति के विरोधी थे। सातवां प्रश्न है, एक कारण बताइए कि आज़ादी के बाद भी भारत में अंग्रेजी क्यों जारी रही? तो देखते हैं उसका कारण क्या है। भारत में अंग्रेजी जारी रहने के कारण पहला है, बहुत बहुत सारे लोगों का मानना था कि अंग्रेजों के साथ अंग्रेजी भाषा को भी विदा कर दिया जाना चाहिए और अंग्रेजों और अंग्रेजी के स्थान हिंदी को दिया जाना चाहिए। तो परंतु लोग हिंदी नहीं बोलते थे।
परंतु जो लोग हिंदी नहीं बोलते थे, उनकी राय थी कि अगर उन पर हिंदी थोपी गई तो दक्षिण भारतीय गैर हिंदी भाषी क्षेत्र भारत से अलग हो जाएगा। तीसरा है, देश को विवाद से बचाने के लिए संविधान निर्माताओं ने हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया, जबकि अदालतों, सेवाओं, विभिन्न राज्यों के बीच संचार आदि के लिए अंग्रेजी भाषा के इस्तेमाल का फैसला लिया गया। आठवां प्रश्न है, आज़ादी के बाद प्रारंभिक दशकों में भारत के आर्थिक विकास की कल्पना किस तरह की गई थी? तो देखते हैं आर्थिक विकास की कल्पना। पहला, भारत भारतीयों को गरीबी से मुक्त करना। दूसरा, आधुनिक तकनीकी एवं औद्योगिक आधार निर्मित करना। तीसरा, विभिन्न क्षेत्रों और राज्यों के बीच किस तरह का संतुलन बनाया जाएगा। नौवां प्रश्न है, मीरा बहन कौन थी, उनके जीवन और आदर्शों के बारे में पता लगाए। तो देखते हैं, पहला है कि मीरा बहन बाईस नवंबर अठारह सौ बानवे से बीस जुलाई अठारह उन्नीस सौ बयासी एक ब्रिटिश एडमिरल की बेटी थी। उनका वास्तविक नाम मेडलिन स्लेड था। दूसरा, वह गांधी की बेटी जैसी थी। उसने गांधी जी के साथ रहने तथा काम करने के लिए इंग्लैंड का अपना घर छोड़ दिया। तीसरा, मीरा बहन ने अपना जीवन मानव विकास, गांधी जी के सिद्धांतों के प्रचार तथा भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के लिए समर्पित कर दिया। उन्हें उन्नीस सौ बयासी में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया था। दसवां प्रश्न है, पाकिस्तान में भाषा के आधार पर हुए उन विवादों के बारे में और पता लगाएँ जिनकी वजह से बांग्लादेश का जन्म हुआ। बांग्लादेश को पाकिस्तान से आज़ादी कैसे मिली? तो देखते हैं बांग्लादेश का जन्म कैसे हुआ। पहला है कि उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान के दो भाग थे, एक भारत के पश्चिम में और दूसरा भारत के पूर्व में था। दोनों भागों का सांस्कृतिक, भौगोलिक एवं भाषाई आधार अलग था। दूसरा, 1948 में पाकिस्तान सरकार द्वारा उर्दू को राष्ट्रभाषा के रूप में स्वीकार करने के कारण पूर्वी पाकिस्तान के बंगाली बोलने वाले लोगों ने इसका विरोध किया। तीसरा, भाषा विभेद के अतिरिक्त राजनीतिक एवं आर्थिक उपेक्षा के कारण पश्चिमी पाकिस्तान के विरुद्ध पूर्वी पाकिस्तान में व्यापक विद्रोह शुरू हो गया। चौथा, उन्नीस सौ इकहत्तर में पूर्वी पाकिस्तान ने स्वतंत्रता के लिए पश्चिमी पाकिस्तानी के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर दी और भारतीय सैनिकों की सहायता से 16 दिसंबर उन्नीस सौ इकहत्तर को पूर्वी पाकिस्तान की जीत हुई और बांग्ला का जन्म हुआ। तो हमारा ये लास्ट प्रश्न था। हमारा प्रश्न अभ्यास यहीं पे समाप्त होता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारे प्रश्न अभ्यास समझ में आए होंगे। तो हमारा यहीं पे कक्षा आठ का इतिहास का अध्याय सभी समाप्त होता है। बहुत जल्द ही हम लोग पढ़ेंगे अगले क्लास का अध्याय। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये सारे प्रश्न समझ में आए होंगे। तो पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। मिलेंगे आपसे जल्द ही।